असलाम लेकूं मैं हूँ सानम जावेद खान और आप देख रहे हैं आफ्टर शाक कैसे हैं वीवस आप लोग ठीक हैं भाई यही अगर आप लोग भी करप्ट होते तो पीडियम के निगरान वजीरियाला के नामों में आप लोगों का नाम भी हो सकता था क्योंकि पीडियम वालों ने जिस शक्सियत का नाम निगरान वजीरियाला के लिए दिया है उसकी वाहित काबलियत और वजह इशारत यह है कि भाई money laundering बहुत अच्छी करता है दो नमबर शरीफों माना तुम लोगों को कोई इमानदर बंदा नहीं मिलता पर थोड़ा करप्टी ढूंड लेते जिसका नाम तुम निगरान वजीरियाला के लिए दे पाते वो तो मकसूद चपडासी का नाम एक्सपोज हो गया था इसलिए उसे ठिकाने लगाना पड़ा वरना तो कुछ पता नहीं था उसका नाम भी निगरान वजीराला की लिस्ट में होता भाई इन दो नमबर शरीफों का तो मेरिट ही ही है जो बंदा जितना करप्ट उसकी नौकरी उतनी ही पकी आम लोग एंटर्वी में लोगों की डिगरीज देखते हैं और ये करप्शन के रिकॉर्ड देखते हैं अब आहचीमा साब को ही देख लें जनाब की तंखवा सतर हजार होगी और जैदादों के क्या ही कहने हाफजाबाद में सैंकडो किनाल की जराई अराजी जिस पे मजदूर और मशीनरी तक हकूमती खर्चे पे काम करती है और इसके इलावा भी बत्ती सो किनाल और जमीन भी है मौसूफ की इन दो नमबर शरीफों के इस नामजद वजिर आला ने आशियाना हाउजिंग स्कीम में लंबा माल बनाया और तो और अपने आकाओं को भी खूब खुश किया ये सतर हजार तंखवा लेने वाला सरकारी मुलाजिम लहौर में एक प्राइवेट हाउजिंग सुसाइटी का मालिक है भाई मुझे भी ऐसी सतर हजार तंखवा चाहिए जिसमें इतनी बरकत हो जब इसके आका शेहबाश शरीफ ने लैपटॉप स्कीम का अगास किया तो इस कारिगर ने बीस हजार के लैपटॉप को सरकारी कागजात में 38,000 का बताया यूँ जनाब ने हर लैपटॉप में 18,000 प्या कमाया कुछ खुद खाया और कुछ अपने आकाओं के लिए मनी लॉंडरिंग करके बाहर पंचा दिया हाँ और तो और आहत चिमा साब की गुज्रावाला और केंट में भी कई किनाल अराजी है इस पे भी जल्दी मर्यम बीबी का बयाना आ जा जाओगा और जो दूसरा नाम दिया है वो मौसूफ जर्दारी साब के फरजंदे अवल हैं फरजंदे अवल से आप लोग समझे होंगे बिलावल जर्दारी साब अरे नहीं नहीं यहां बात हो रही है भारिस टिल्मिल केस बेंक फ्रॉड केस का मर्कजी करदार और जर्दा जर्दारी साब का बेटा ही कहेंगे अब जर्दारी साब ने इनका नाम दिया है तो आपको इनकी खूबियों के बारे में तो अंदाजा होई गया होगा जर्दारी साब का खास होने के साथ साथ इनकी हरकते भी जर्दारी साब से बहुत मिलते जुलती हैं यह सहाब रजीम आला पंजाब के अलेक्शन के मौके पर चौदरी सुजाच साब के नाम का लेटर भी इन्ही के घर पे लिखा गया था। जर्दारी साब के हर पुठे काम में इन्ही जनाब का नाम पाएं गया। इनका चैनल 24 News बे गयर न्यूस कैटेगरी लाइसंस के ऑपरेट हो रहा है। और जब मौसूफ के खिलाफ एक्शन लेने की कोशिश की जाती है तो अपने वर्कर्स से जबरदस्ती एतजाज करवा कर ब्लैक मेलिंग शुरू कर देते हैं। पिछले चार साल फेक न्यूस इनका धंदा रहा और तो और मुल्क में अनार की फ्लाने में भी पेश पेश रहे। और तो और नज्जम सेथी जैसे नवाज श्रीफ और न्यूट्रल के हवारी भी इनी के चैनल पर एंकर हैं। इनके फेक न्यूस चैनल पर सहाबा कराम की शान में घुस्ताखी की गई और इन मौसूफ ने माफी तक नहीं मंगे। फजुर एमान साब अब इस नाम पर कुछ नहीं बोलेंगे। मगर अगर यही नाम तहरीक इनसाफ ने दिया होता तो अब तक कई तरह के फत्वे जारी हो गए होते। इन दो करदारों का नाम देने से पीडियम की असलियत, उनका करदार और उनकी सोच और वाजिया हो गई है। खुद को कर करप्ट इतना के हर एसेमली तहलील से पहले पीडियम खुद पूछेगी बता निगरार वज़ीर आला के लिए तेरी रजा क्या है। इसके साथी मुझे दीजिए इजाज़त, क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, जरूर बताईएगा। खुदाफेश